आपकी एज 18 टू 35, आप मिनिमम 12th पास होने चाहिए, लेकिन अगर आप डिप्लोमा भी हैं, ग्रेजुएट हैं और पोस्ट ग्रेजुएट हैं, कोई फर्क नहीं है। दोस्तों, जैसा कि आपने वीडियो के थंबनेल में देखा, आज के इस वीडियो में मैं आपको अपडेट दूंगा Air india में जो काफ़ी एक स्पेशल वैकेंसी आ रखी है cabin crew की, उसके रिगार्डिंग। तो आप बोलेंगे कि आखिर ये वैकेंसी स्पेशल क्यों है? तो दोस्तों, जानने के लिए वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा और चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, ये वीडियो इतना खास क्यों है ये जानने के लिए अभी आप देखिए वीडियो की स्क्रीन पे। इस वैकेंसी के लिए फ्रेशर्स एंड एक्सपीरियंस्ड अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल हैं। Air india cabin crew की ये वैकेंसी है। और भी खास क्यों है, मेल फीमेल दोनों एलिजिबल इसके लिए हैं। सबसे बड़ी बात, पिछले छः महीनों में अगर देखा जाए तो Air india में जितनी भी वैकेंसीज आई हैं, छः महीने क्या मान सकते हैं कि बहुत लंबे, लगभग आठ नौ महीने कह सकते हैं, बीच में धीरे से एक वैकेंसी आके निकल गई हो वो अलग बात है, लेकिन इतने लंबे टाइम में जब भी Air india में cabin crew के वॉक इन interview या फिर ऐसे interview कंडक्ट हुए तो उसमें केवल फीमेल कैंडिडेट्स ही एलिजिबल थे। तो सबसे अच्छी बात, इसके लिए मेल फीमेल दोनों एलिजिबल हैं। आप किसी भी स्टेट, किसी भी सिटी से हों, एलिजिबल हैं। आपकी एज 18 टू 35, 18 साल से 35 साल, इसके लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं जिसके रिगार्डिंग मैं वीडियो में आगे बताऊंगा। और सबसे खास बात, आप 12th पास होने चाहिए। तो दोस्तों, आप समझ सकते हैं वैकेंसी बहुत प्यारी है, ध्यान से देखते रहिएगा। सो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जॉब ओवरव्यू के बारे में। आपको क्या करना है, carry out safety, security and service duties. जब कोई भी फ्लाइट में ट्रेवल करता है तो कैबिन आपको देखने में लगता है कि केवल सिंपल फ्लाइट में घूम रही होती हैं, कोई खाना मांगता है, पानी मांगता है तो उनको असिस्ट करती हैं, किसी को और कोई रिक्वायरमेंट्स होती हैं। लेकिन दोस्तों, इनडायरेक्टली अगर देखा जाए बिहाइंड द कर्टेन, वो जो भी कर रहे होते हैं या फिर जो भी कर रही होती हैं सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग, यानी कि डीजीसीए और बीसीएस के गाइडलाइंस या फिर जो भी एयर रूल्स होते हैं जहां पर जिस स्टेट या फिर जिस कंट्रीज में होती है, स्टेट मतलब मैं बात कर रहा हूं ऑल ओवर द वर्ल्ड के बेसिस पे, आपको हाई लेवल का सर्विस प्रोवाइड करना होगा जो कि फाइनली वर्ल्ड क्लास सर्विसेज में आए। तो ये अलग बात है कि इसके लिए आपको Air india के साइड से training दी जाती है, जो भी आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है Air india cabin crew की वैकेंसी के बारे में। दोस्तों, यहाँ बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो आप इंडियन नेशनल होने चाहिए, foreigners not allowed, holding current Indian passport, PAN card और आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। लेकिन पासपोर्ट में एक खास बात है, अगर वो आपके पास है तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस मिलेगा। क्या मिलेगा आगे बताता हूं, अभी बात करते हैं। आपकी एज होनी चाहिए, जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया 18 टू 35, लेकिन उसमें टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। अगर आप फ्रेशर हैं तो आपकी एज होनी चाहिए 18 टू 27 इयर्स, लेकिन अगर आप एक्सपीरियंस हैं तो आपकी एज होनी चाहिए 35 के एज तक आप इसके लिए एलिजिबल हैं। जो आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन है मिनिमम, वो होनी चाहिए 12th पास।
आप अगर उससे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं या फिर कोई और भी क्वालिफिकेशन आपके पास है, कोई दिक्कत नहीं है, आप एलिजिबल हैं, लेकिन मिनिमम आप 12th पास होने चाहिए, जिसमें 50% मार्क्स ज़रूरी है। बात करते हैं आगे, मिनिमम हाइट आपकी होनी चाहिए जो रिक्वायर्ड है 155 सेंटीमीटर फीमेल के लिए और मेल के लिए 172 सेंटीमीटर यहां पर ज़रूरत है। इसके अलावा दोस्तों आपका वेट होना चाहिए हाइट के प्रोपोर्शनेट। बीएमआई रेंज अगर आप फीमेल है तो 18 टू 22 और मेल अगर हैं, पुरुष हैं तो 18 टू 25 आपका होना चाहिए। अगर आपको ये नहीं पता कि बीएमआई क्या होता है, इसे कैसे निकालते हैं, आप कमेंट कीजिए, मैं इसके रिगार्डिंग एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा खास, बिल्कुल बढ़िया आपके लिए। इसके अलावा दोस्तों वेल ग्रूम्ड होने चाहिए, कोई भी विजिबल टैटू नहीं होना चाहिए, इंग्लिश हिंदी में आपकी फ्लुएंसी होनी चाहिए, क्योंकि Air india में जब आप ट्रैवल करते हैं, काम करते हैं, तो आप डिफरेंट कंट्रीज में भी फ्लाई करते हैं, डिफरेंट तरह के लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, कॉर्पोरेट पैसेंजर्स होते हैं, डिफरेंट टाइप के पैसेंजर्स होते हैं जिन्हें इंग्लिश बोलना शायद अच्छा लगता हो और उन्हें इंग्लिश ही आती हो, तो आपको इंग्लिश आनी चाहिए। सबसे खास बात यह है कि यहाँ पर इंग्लिश इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि इंटरव्यू जो होता है वो होता है इंग्लिश में। इसके अलावा आपका जो विजन होना चाहिए सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए। और अब बात करते हैं स्किल्स एंड एट्रीब्यूट्स, कुछ खास बातें। दोस्तों कोई भी एम्प्लॉय होता है वो अपनी कंपनी को रिप्रेजेंट करता है, तो आपको Air india को एक प्रोफेशनल मैनर में रिप्रेजेंट करना है। आपका जो नेचर है वो कस्टमर फ्रेंडली होना चाहिए, लोगों से मिलना, बात करना, उनकी हेल्प करने में आपको मजा आना चाहिए। इसके रिगार्डिंग आपको time to time over mail या फिर ओवर ट्रेनिंग या फिर ओवर एलएमएस आपको बताया जाता है। आप मेडिकली फिट होने चाहिए, follow risk regulations to comply with the flying duties. Flying duties के अकॉर्डिंग जो भी आपको रिक्वायरमेंट्स हैं वो आपको, चाहे वो मेडिकल रिक्वायरमेंट्स ही क्यों ना हो, यहाँ पर मेडिकल के रिगार्डिंग बात की जा रही है, तो उसमें आप परफेक्ट होने चाहिए, सही होने चाहिए, पास करने चाहिए। की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या करना होगा आपको, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी आपको ध्यान देना होगा। कोई भी स्टाफ जो आपको लगता है कि वो नॉर्मल काम कर रहा है, उसके पीछे कहीं ना कहीं रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, डीजीसीए, बीसीएस या फिर अदर जो लोकल रिक्वायरमेंट्स होता है उसको फॉलो करना होता है, जो कि आप यहां पर देख पा रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों जो भी कंप्लायंस यहां पर देख पा रहे हैं, जो मैं घूम फिर के बात बता रहा हूं वही आपको बताई गई है। इसके अलावा managing emergency situations such as first aid आ सकता है, emergency evacuation. First aid flight पे कोई जा रहा है, अचानक से किसी को हार्ट अटैक आ गया, किसी को दर्द हो रहा है, कुछ आ रहा है, तो इन सब के लिए आपको ट्रेनिंग दी जाती है, तो आप इसके लिए रेडी रहने चाहिए। अगर कोई इमरजेंसी एवैक्यूएशन होगा, फ्लाइट आपको ग्राउंड पे खड़ी है, अचानक से सपोज कुछ उसमें इमरजेंसी आ गई, बोर्डिंग चल गई, तो उस वक्त क्या करना है आपको, फ्लाइट इन एयर है तो उस पर क्या करना है, इसके रिगार्डिंग आपको ट्रेनिंग दी जाती है, लेकिन आपको पता भी होना चाहिए, आपको रेडी रहना चाहिए। आप इसको ऐसा समझिए, फ्लाइट में बोर्डिंग होने से पहले जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं उनको पूरा करना पड़ता है। During boarding, post boarding and post deboarding यानी कि डिप्लेनिंग, जितनी भी फॉर्मेलिटीज होती हैं, जितने भी डॉक्यूमेंटेशन होते हैं वो आपको पूरा करना होता है। इन सब का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। दोस्तों अब हम बात करते हैं जो नेक्स्ट पार्ट आता है, प्रेफरेंस वुड बी गिवन। जो मैंने बताया था ना कि पासपोर्ट में एक ट्रिक है, यानी कि फर्स्ट जनवरी 2020 के बाद जिसका पासपोर्ट अगर इशू हुआ है उसको प्रेफरेंस मिलेगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको लगता है कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो आपको क्या करना होगा दोस्तों, आपको अप्लाई करना होगा। तो अप्लाई करने के लिए how to apply, apply करने का लिंक मैंने डाल रखा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जब आप उसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो कुछ इस तरह का आपको सबसे टॉप में पेज आपको ओपन होता है, inviting applications for the position of cabin crew, ये खुल गया। यहां पर आपको उसके नीचे आपका ईमेल आईडी आता है जिसके बेसिस पे आप ये गूगल फॉर्म फिलअप करेंगे और बाद बाकी चीजें आपको दी रहती हैं। यहां पर दिया गया कि हाँ, कंपनी आपके डिटेल्स को इंटरव्यू के पर्पस के लिए यूज कर सकती है। आगे बढ़ेंगे तो जो फर्स्ट पेज आता है वो इस तरह का आता है। यहां पर आपको अपना नाम डाल देना है, कॉन्टैक्ट नंबर, मोबाइल नंबर, जो जो मोबाइल नंबर काम कर रहा हो वो दीजिएगा, जो ईमेल आईडी काम कर रही हो वो दीजिएगा। इसके बाद जेंडर आपका क्या है, मेल है, फीमेल है या फिर अदर्स हैं वो बता दीजिए। एज आपकी क्या है आप वो बता दीजिए। मैंने मैं, एज आपकी क्या है वो बता दीजिए। इसके अलावा आपकी हाइट कितनी है। अब बात आते हैं पासपोर्ट पे, क्या पासपोर्ट है या नहीं है। अगर है तो यस डाल दीजिए, नो है तो नो डाल दीजिए। अगर पासपोर्ट है तो पासपोर्ट का इशू डेट क्या है, पासपोर्ट नंबर डाल दीजिए। नेशनलिटी आपकी क्या है, स्टार्टिंग में बताया था कि केवल इंडियन नेशनल के लोग ही इसके लिए एलिजिबल हैं, वो डाल दीजिए। करेंट एम्प्लॉयर इफ एप्लीकेबल, आपकी एज 35 तक होनी चाहिए। कब? अगर आप कहीं काम कर रहे हैं या फिर काम कर चुके हैं। आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, मैंने क्या बताया, आप मिनिमम 12th पास होने चाहिए, आप मिनिमम 12th पास होने चाहिए। लेकिन अगर आप डिप्लोमा भी हैं, ग्रेजुएट हैं और पोस्ट ग्रेजुएट हैं, कोई फर्क नहीं है, मिनिमम 12th तो यहाँ पर जरूरी है, तो वो आप यहाँ पर बता दीजिए। इसके अलावा फाइनल सब कुछ करने के बाद यहाँ पर, यहाँ पर नीचे आएंगे, सबसे नीचे में ऐड फाइल करके एक आपको, आपको अपना अपडेटेड रिज्यूम यहाँ पर अपलोड करके और फाइनली सबमिट कर देना। तो अगर आपके पास रिज्यूम नहीं है तो उसके रिगार्डिंग वीडियो में आगे बात करता हूं। यहां पर एक बात आपको खास बताना चाहूंगा, अगर आपको मेरा चैनल काम का लगता है, मेरी इंफॉर्मेशन आपके काम की है, एयरलाइन एयरपोर्ट में जॉब पाना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट कीजिए अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, और मेरे अदर सोशल अकाउंट्स पे अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे सारे सोशल अकाउंट्स का जो यूजर नेम है वो है flyair india. तो दोस्तों अब बात आती है रिज्यूम की। तो दोस्तों अगर आपके पास रिज्यूम नहीं है तो दोस्तों नीचे वाले वीडियो को देख लीजिए, और अगर आप इंटरव्यू की तैयारी करना चाहते हैं तो ऊपर वाले वीडियो को जरूर देखिएगा। Best of luck.